के साथ कॉलर जुड़ गए हैं उनसे बात कर लेते हैं जैपुर से हैं रुखमणी जी स्वागत है आपका मैं जैपुर से बोल रही हूं मेरी 65 एज है और मेरे नाम डर्द रहता है कमर में कब से दर्द है ये ये डिएट साल दो साल हो जाएंगे भी जी अचा रुमानी जी देखिए ये दर्द और डेड़ दो साल हो गए क्या दवा अपने नहीं ली होगी एक तो ये इलाज है आप दवाओं के नाम भी आपको याद हो जाते हैं कि दर्द हो तो ये दवा खा लो और हर पड़ा लिका आदमी दर्द की दवाओं के बारे में जानता है लेकिन कब तक खाओ ये फिर दर्द की दवाएं भी नुकसान देने लगती है अगर पंदरा दिन से ज़्यादा लगाता है इस्तमाल की जाएं तो इनके नुकसान दे असरात हमारी बाड़ी को होते हैं और पिर दूसरी बीमारियां भी शुरू हो सकती है और एक इलाज मैं जानता हूँ जो आपको शेयर करता हूँ देखिए ये इलाज एक तो राव मैटेरियल है राव मैटेरियल यानि कच्ची दवा तो देखिए ये ले लीजिए आप अपने किचन से धनिया इसका खूब बारिक पाउडर बना ले यानि मिलावट का ना हो आपको भरोसे का होना चाहिए और एक आता है गौन सिया ये मेरे अनुभव में दुनिया की सबसे बहतरी राव मैटेरियल है जिससे मेरे साथ जो जुड़े वे लोग है पता नहीं आप पहले से जुड़ी हैं या नहीं उनको फाइदा होता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है लेकिन अभी ये परिशानी आने लगी कि ये भी नकली मिलने लगा तो असली दुआएं अगर आप हासिल करें जो भी मैं बता हूँ धनिया भी भरोसे का हो और गौन सिया सिया मतलब काला या काला गौन कहें लीजे ये सिर्फ सो ग्राम खरीद लें असली ये अगर असली मिल गया तो पंद्रा सोला रुपे रोस का इलाज है और आदा ग्राम सूबह ये रो मेटरियल है इसको पाउडर बना ले आदा ग्राम सूबह नाश्टे के बाद एक चमच धनिये के साथ और आदा ग्राम शाम को एक चमच धनिये के साथ ये मेरा अनुभव है कि ये खतम नहीं हो पाता है इनसका और मरीज को फाइदा होना मुम्किन है इन दौर से कर्ड़ल वर्मा जी स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार केसे हैं मेरम जी हम अच्छे हैं आप बताएं आप पर जाया है आदाप अदाप जैहिन करनल साथ वेलकम आप केसे हैं मैं भी ठीक ही हूँ आप बताएं दौर पर याद रखना हमें भी दो सवाल है हमारे जी इर्शाद एक तो पहला सवाल है कि वो गेंगरिंग का जो मरीज है उसका प्रास्टिक सजड़ी मतलब हो गई है ड्रेसिंग चल रही है थोड़ा पर्स भी आता है और ड्रेसिंग भी चलती रहती है तो जनली सूप जाए जखम उसके लिए बताएं आप और दूसरा एक जो है कि जो है जी जी तो ये क्या दर्द में ये भी फाइदा करता है तो कि आप आपने बताया था कि इसको भून के शिलके निकाल के पीस के गोंच ये के साथ में खाएं तो शिलके निकालने का एक असा दरीका ये भी होता कि उनको भिगो दिया जाए तो शिलके निकल जाता है तो शिलक जो देखी ये इतना सक्त जान होता है, इम्ली का बीज, इसे हम तमर हिंदी कहते हैं, तमर हिंदी, इम्ली का बीज आम जबान में कहते हैं, कि ये भिगोने के बाद इसका छिलका बड़ा मुश्किल से उतरता है, और इसको अगर भून लिया जाए, तो फिर अगर दीरे मारा जाए, इस पर तो छिलका अलग हो जाता है, आसान तरीका मेरी नजर में ये है, अच्छा बला का ताकतवर है, और सस्ता भी बहुत होता है, इसे कोई नहीं पूछता, और इसको आप ले सकते हैं, और वोई, इसका दो गिराम खुराक होनी चाहिए, इसके पाउडर की दो ग गिराम खुराक, और आदा गिराम गौंसिया तो और भी तेज काम करता है, आप रहे सही जगा समझें आप, और आप हर बात याद रखते हैं, तो ये अच्छी ताकतवर चीज़ है, ये उनको जो महिलाओं को जो वाइड डिस्चारज होता है, उसके काम में भी आती हैं, उ इसब गौल की भूसी के साथ हम वजन खाते हैं, और बहुत सारे रोगों में ये काम आता है, लेकिन ये सस्था इतना आता है तो लोग इसको जादा एहमियत नहीं देते और अगर इसको एहमियत दी जाए तो ये भी कई रोगों में काम करता है, और सुखाने के लिए उनका जो मर्ज के बारे में आपने कहा गौन चिल्गोजा आधा गिराम रोजाना उनको दें असली वाला तो उनको उमीद है कि जल्दी फाइदा ममकीन है बिहार से हैं आशा देवी जी स्वागत है आपका हालो हाँ आशा जी बताएए जी में मम्मी को ना दिनाए हो गया है क्या हो गया है दिनाए हो गया है पहले छोटे-छोटे से फूंचित जैसा होता है फिर पूरे टेस में फैल जा रहा है पूरी बोड़ी पर है क्या है फेस में हो गया है फेस में अच्छा कोई बात नहीं मम् आछादीजिये, ममीश सुनुरूरी है, मुझे आवाज आवाज आ रही है, चालीस, चालीस साल है, चुछिद एक आसान इलाज है, जिनको भी बच्ची ओं को हो या बड़ों को हो, मेहाँ से दाने फुणसीयें सी निकलती है, तो बड़ा असान इलाज है यह जो अलसी आती है अलसी इसको हलका सा भून कर पाउडर बना के रख ले और एक आता है सफेद गौन मौरिंगा अस्री वाला ले नकली बहुत मिलता है तो एक गिराम सफेद गौन मौरिंगा और दो गिराम अलसी रोज आना पानी से नारियल पानी से या बगएद चर्वी के दूस से देना शुरू करें कुछ दिन देने से उनको फायदा होना मुम्किन है अंजाब से हैं लता जी स्वागत है आपका नमस्कार मैडम जी नमस्कार नमस्कार जी जी चैहींद आदाब वीर की मेरे दो स्वाल ने एक मेरे भाईया है उसको ना यूरी कैशड़ गी है और चिक के बट लगती है चिक का चिक है खांसी जुखाम और दूसरा स्वाल है एक और यहाँ पर उनकी उमर 63 है और उसको भाईटी फोड्म ऐसे था है और मुंकर उनकी उमर्पने नहीं विरूं को पूल्म पाईया दोनों की उमर बताएँ आजी जने मुर्पने नहीं उसकी तो 63 है और दूसरे की तिसकी जी, देखिए, एक एक इलाज करके कर लें इनको, सबसे पहले अगर इनको, देखिए, दो चीजे होती है, सांस की प्रावलम में, सांस पूलता या तो दिल की वज़े से, कालिस्टॉल और हार्ट ब्लॉकिज की वज़े से, या पिर खांसी नजला बलगम की वज़े से, अगर खांसी नजला बलगम है, तो उनके लिए सपिस्तान, उननाब, अलसी, सौसो गिराम और पीपलें, किचन में से ले, 30 गिराम, इनको पौडर बना के दें, अगर सर्द मिज़ाजी की वज़े से, यानि ठंडे, ठंड का हैज खून में सर्दी है उनको, तो इनने ठंडा मिज़ाज का आदमी कहते हैं, तो ये आपको देखना किस वज़े से फूला है, खांसी नजला बलगम रहता है, तो फिपले की वज़ा है, अगर दिल की वज़ा है, तो वो जैतून का सिर्का, एक लीटर, और लेसन, अदरक, और लीमू का रस एक लीटर, मिक्स करके तीन टाइम तीन तीन चमच खाने के बाद देना होगा, तो इनको हाट के लिए, और कॉलिस्टॉल के लिए, और टाइपटीज में भी बहुत फायदा मुम्किन है, और सांस फूलने के लिए इनको फायदा हो सकता है, और जिन भाई को खांसी बलगम है, उनको तो मैंने सुखा बताई चुका हूँ, वही देना है, जो सपिस्तान, उननाव, अलसी, सौसो गिराम, और पीपले, तीस गिराम, इनको पाउडर बनाके, एक एक चमच, सुबा निहार में और रात को सोते हैं, गरम पानी से देना है, और खटी चीज आप उनको फाइदा पहुंचा सकते हैं. लेकिन हम जी, गूंद से मेरे 50% अराम है सर, अब ऐसा हो गए सर की, बीटी आई होने लगए और जी गबराने लगए, क्या कि सिया गूंद से जी गबराता है, या पी केर कैसुल से, ठीक है, हाँ सर एक किस्टन हो रहा है, क्या मैं टी, पी केर कैसुल ले सकती हूँ इसका तरदर्द के लिए गूंद छोड़के, ठीक है, हाँ जरूर ले सकती है, आपको ना बहुत ज्यादा भाउक है आपका जो मिजाज है, तो आप एक ही टाइम लिया करें, टी केर के अफसुल आप ले सकते हैं, पी केर से घवराट नहीं होती, इससे तो आपको पेट अच्छ होता है, घवराट दूर होती है, तो पी केर भी ले सकते हैं साथ में, टी केर भी ले सकते हैं, लिए टी केर लें तो गौंद सिया छोड़ दें, ये दोनों एक साथ लेना मना है, और अगर आप हेल्दी हैं और कालिस्टॉल है वाड़ी में तो उसको जरूर कम करें, देखि कि यह कॉलेस्टोल हमें दिल के आसपास चर्वी जमा देता है और दिल की रगों में भी चर्वी जमने लगती जिससे हमारा बीपी बढ़ता है कॉलेस्टोल बढ़ता है गवराट होती है तो इसके लिए भी कोई नुस्का लेना शायद आपके लिए जरूरी है चलि अगले अब फर्माएं क्या सवाल है? सवाल यह है हकी मेरे दिल की तरफ भूमता हुआ जर्द भूमता हुआ कभी उपर कभी साइड में कभी नीचे कभी हो जाएगा मेरी साथ बहुत दिलों से ट्राइ कर रहा था बड़ा बड़ा मतलब आज अच्छा महसूस हो रहा कि आप से बात ह उपा रही है हनी बात ही नहीं उपा दिये जर्वी अच्छा और बताएए और कुछ कहना चाहते हैं अमर बता दीजे अपनी अमर मेरी पचास साले साथ यह घूमता हुआ दर्द है मेरे पास मैंने गैस्टोलोजिस्ट को दिखाया तो उन्होंने गैस बगारा बताएए उस जागा यह परेजानी है अधिरी ठीक है बहुत शुक्रिया आप से बात हो गई हम एक बात हो नहीं पाती सबसे एक प्रोग्राम 25-30 लोगों से बात कर पाता हूं तो शिकायत रह जाती है मैं माफी चाहता हूं आपसे इसलिए और दिन में 5-6 प्रोग्राम करता हूं तो सो लोगों से बात हो पाती है और यह हमारी कमी नहीं मजबूरी है अच्छा देखिए बड़ा अच्छा नुस्का है आपके किचन में है यह जो धनिया है ना इसको खुबारिक पाउडर भरोसे का मतलब मिलावट का नहों मिलावट का होगा तो काम अच्छा नहीं करता धनिये का पाउडर बना लें और इसको दो तीन सो ग्राम बना लें अपने लिए अलग वैसे तो सब के किचन में धनिया होता ही है और एक आता है नमक जैतून अच्छा नमक जैतून नमक जैसा दिखने वाला रसायन है जो नमकीन नहीं होता यह इसकी पहचान है नमकीन नहीं होता ये बिल्कुल भी और एक चमच धनिया सुबा नाश्टे से पहले ले लिया करें और एक या दो चुटकी नमक जैतुन इसमें मिला के ज्यादा पावलम है तो दो चुटकी नहीं तो एक चुटकी काफी है चुटकी से कहता हूँ मैं या आप दिन में एक बार या दो बार ले लिये करिये सुबा शाम खाने से पहले लेना बहतर है आदा घंटा पहले लेंगे तो बहुत अच्छा है यह आपके पेट के पूरे सिस्टम को सुधाता है एसिडिटी होगी तो उस पर कब्जा करेगा के अब मत हो और मैदे में कुछ गिरानी है तो उस पर एसिड अगर कम जादे हो रहे तो उनको संतुलित करता है और यह फुजलात को जो लेटीन है इसको आगे धकेलता है और लीवर को बड़ अच्छा रखता है किड्नी को बहुत अच्छा रखता है किड्नी में अक्सर पाबलम हो जाती है करिटिनाइन बढ़ती है लीवर अक्सर इंप्रेस हो जाता है और गैस, कब्स, एसिडिटी, बवासीर, यह बहुत ज़्यादा अच्छा नुस्का है और यह नॉर्मल लोग भी ले सकते हैं और वो लोग उन लोगों को जरूर लेना चाहिए जो हमेशा कोई ना कोई दवा खाते हैं, रोज जिने दवा खाना पड़ता है, दवा खाना जिनकी मजबूरी है, दवा खान नुक्सानात जो हम तेज दवाएं खाते हैं, उनके नुक्सानात को चाहे बीपी की हो, चाहे शुगर की हो, चाहे कोई भी दवा हो जब भी हम 10-15 दिन से ज़्यादे खाते हैं, फिर उसके नुक्सानात शुरू हो जाते हैं, यह नुक्सानात को रोपने की ताकत रखता है झाल झाल झाल